बेली पार चौराहे पर फोल लेन में अधिगरहित मकान तोड़े जाने के दोरान छज्जा गिरने से एक व्यक्ति की ततकाल मौत हो गई सूचना पाकर पहुंची बेली पार पुलिस ने शोग को पोस्माटम के लिए भेज दिया आपको बता दें कि बेली पार कस्बा निवासी दिनेश विशुकर्मा की चौराहे पर दो बंदिला मकान है जिसको फोल लेन के निर्माड में अधिगरहित हो जाने पर तोड़ा जा रहा था इस दोरान जंगले के ऊपर लगा चज्जा अचानक नीचे गिर पड़ा जिससे बेली पार थाना छेट के हर दिया निवासी 55 वर्शी कुलाहल यादो जो उक्त मकान की दुकान में कुछ सामान लेने जा रहे थे उनके छज्जा गिनने से सिर में लगी कंभीर चोट के करड़ ततकाल मौत हो गई घटना के बाद परिजनों ने लापरवाहिपूर मकान तोड़े जाने पर हुई दूर घटना का आरोप लगा कर मकान मालिक के खिलाफ तहरीर दिया आपको बताते चलें कि हर्दिया निवासी कुलाहल यादो सपरिवार असम में रहते हैं 17 अप्रैल को उनके दूसरे पुत्र राजेश की शादी होनी थी शादी की तैयारियों के लिए दो दिन पूर ही वो पत्नी के साथ गाउं आये थे दोनों लड़के अभी बाहर ही हैं इस समन्द में स्पी साथ वीपल कुमार शिरवास्तों ने बताया कि कुलाहल यादो नामक पच्पन वर्शी व्यक्ती सुबा बेली पार कजबे में निकले थे और वहाँ पर बने मकान का छज्जा गिर गिर गया जिससे वह चोटिल हो गए और मौके पर ही उनकी मौत हो गई इस समन्द में परिजनों की तरफ से तहरीर दी गई है मुकदमा दर्च करने की कारवाई की जा रही है इस समन्द में गोरकपूर नियूस समाधाता से बात करते वे एसपी साउथ पीपिल कुमार शिरवास्तों ने कहा आज एक कोलाहा ले आदो हैं ये बेली पार में रहते हैं सुबह कजबे में निकले दे करीब इनकी उम्र अठारा अठार वर्ष है और वहां पर चज्जा की तुड़ाई हो रही जी एनेज जो चौड़ाई करण हो रहा है एनेज बन रहा है इसे में चज्जा गिर गया इनके और चोटे ही लोग है और ही पर मौके पर इनकी द्यात हो गई इस संबंद में इनके उसके परजनों द्वारा तरीर दी गई है जिस पर मुकदमा कारवाई की जा रही है मुकदमा लिखने की पीम और की कारवाई की जा रही है थाना देच को बताया गया है कि जो ऐसे जहां तोड़ फोड़ होती है वह पहले से एक जनरल रूप से सबको बता दें इस चीज़ की कि अगर तोड़ फोड़ हो तो आएक प्रिकॉशनरी वह रखा जाए एक छेतर कम से कम जज्जा गिरेगा या कोई भी विल्डिंग टूट रही है तो उसका कवरेज एरिया कितना होगा और उससे बाद ही कोई इदर उसके मूव करें ऐसा कोई है कि इंडिकेशन बना दिया जाए